दोस्तों अभी भी आपके magadh university की तरफ से बहुत बहुत बड़ी अपडेट आ गई आपसे भी यहाँ पर बात करें एग्जाम और रिजल्ट को लेके। तो हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल चाल, आप देख रहे हैं online education hub, myself Abhinay Chaudhary आप सभी का स्वागत करते हैं आपके online education hub channel में। दोस्तों देख पर अपडेट मिल जा रही है, पढ़ने को मिल जा रही है। यहाँ पर आपको magadh university बोधगया की तरफ से डायरेक्ट अपडेट आई है। क्योंकि अठारह में दोस्तों बात करें स्नातक देख पा रहे पार्ट वन में एडमिशन लेने वाले विद्यार्थियों का दोस्तों अब तक पूरा नहीं हुआ है कोर्स। बहुत कैसी विडंबना है दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे magadh university के का कि देख पा रहे यहाँ पे छात्रों का भविष्य को पूरा दोस्तों यहाँ पे अंधकार में रखा गया है। देख पा रहे फिलहाल यहाँ पे सेशन दोस्तों अभी भी लेट है। और पढ़ने को जा रहा अपडेट यहाँ पे लगातार पिछड़ते सत्र से छात्रों की चिंता भी बढ़ रही है। दोस्तों पढ़ पर यहाँ पर आपको डिटेल में बताते हैं। magadh university बोधगया के कॉलेजों में स्नातक देख पा रहे यू जी और स्नातकोत्तर यानी पीजी के विद्यार्थियों का भविष्य अंधकार में जाता दिख रहा है। वहाँ तीन साल के कोर्स में पाँच साल लग रहा है, देख पर लग जा रहे हैं। देख पर दोस्तों अगर आप भी यहाँ से इस magadh university से ग्रेजुएशन करने के बारे में सोचो तो भूल से मत करना, क्योंकि इसमें दोस्तों तीन साल का कोर्स देख पा रहे पाँच साल लग जा रहे हैं, तब भी दोस्तों कोर्स पूरा नहीं हो पा रहा। देखो तब भी दोस्तों नहीं पूरा हुआ। वही दोस्तों बात करें दो साल का कोर्स तीन से चार साल में कंप्लीट हो रहा है, देख रहे हो ना, यानी पीजी का बात कर रहे हैं। और स्नातक के छात्रों की ना तो समय से परीक्षा ली जा रही है और ना ही उनके परिणाम समय से घोषित किए जा रहे हैं। दोस्तों आप भी इससे सहमत है, आपका भी कोई अगर परिणाम आना बचा है तो कमेंट में मुझे बताइए, देख पा रहे हो। और दोस्तों वहाँ पर साथ साथ आपको यहाँ पे पढ़ने को मिल जा रही है कि स्थिति यह है कि दो हज़ार अठारह में पार्ट वन में एडमिशन लेने वाले विद्यार्थियों का अब तक कोर्स पूरा नहीं हो सका है। देख लीजिए बहुत गजब स्थिति है, जबकि स्नातक का कोर्स मात्र तीन साल का ही होता है, देख रहे हो ना। इसी तरह दो हज़ार उन्नीस और दो हज़ार बीस में भी पार्ट वन में एडमिशन लेने वाले स्टूडेंट्स की परीक्षा नहीं ली गई है, जिसके कारण वे अगले कक्षा में नामांकन नहीं करा पाए हैं। बात करें इंटरमीडिएट पास करने के बाद छात्रों का लक्ष्य था कि तीन साल का कोर्स करने के बाद पीजी में या फिर विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में बैठकर नौकरी की तलाश करेंगे, लेकिन magadh university की इस व्यवस्था से छात्रों का भविष्य अंधकारमय दिख रहा है। अभिभावक भी चिंतित है, बच्चों का कोर्स पूरा नहीं हो पा रहा है और इस कारण वे किसी भी प्रतियोगी परीक्षाओं में बैठ ही नहीं पा रहे हैं। आइए यहाँ पे आपको दो केस स्टडी बताते हैं। पहला केस देख पा रहे हो प्रतियोगी प्रतियोगी की परीक्षा में नहीं दे सकेंगे सकते, देख पा रहे हो जितने दोस्तों सेशन जो यहाँ पे लेट हो गई आप सभी के magadh university की एग्जाम्स के, देख पा रहे हैं ना बी एड ना किसी का रिजल्ट नहीं है ना यू जी पी जी। तो इससे पहला दोस्तों यहाँ पे इफेक्ट पड़ रहा है, जो भी इनको ग्रेजुएशन जो भी नहीं किए हैं तो प्रतियोगी परीक्षा कंपटीशन एग्जाम भी दे नहीं पा रहे हैं। देख पा रहे हो गया कॉलेज की छात्रा बात करें काजल सिंह ने बताया कि दो हज़ार उन्नीस में उसने पार्ट वन में नामांकन कराया था, अब दो हज़ार बाईस खत्म होने वाला है, लेकिन अब तक पार्ट वन की परीक्षा नहीं ली गई है। इस कारण उसका ना तो स्नातक का कोर्स पूरा हो सका है और ना वो किसी प्रतियोगी परीक्षाओं में शामिल हो सकती है। ऐसे में असंतोष भी बढ़ता जा रहा है। अब दूसरा केस दोस्तों यहाँ पर देखो, प्रतियोगी परीक्षाओं में शामिल होना बना सपना जैसा लग रहा है। बात करें एएम कॉलेज देख पा रहे हो का छात्र दोस्तों अंकित कुमार ने बताया कि बीस से तेईस सत्र में उसने नामांकन कराया था, अब तक परीक्षा नहीं ली गई है, आगे की पढ़ाई में भी ब्रेक लग गया है। अब उसे समझ में नहीं आ रहा है कि स्नातक का कोर्स कब पूरा होगा और वह विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में कैसे शामिल होगा। उसका लक्ष्य सिविल सर्विसेज में जाने का है, लेकिन सब चौपट होता दिख रहा है।
और वही यहाँ पर देख पा दोस्तों बात करें कौन सा कोर्स कितना विलंब चल रहा है वो देखिए यहाँ पर बात करें magadh university में देख पा दोस्तों विलंब चल रही है सभी सत्र। बात करें स्नातक पार्ट वन वो पार्ट थर्ड के सत्र अठारह से इक्कीस, स्नातक पार्ट वन सत्र उन्नीस से बाईस, स्नातक पार्ट वन सत्र बीस से तेईस, स्नातक पार्ट वन इक्कीस से चौबीस और पीजी के देख पा थर्ड सेमेस्टर के सत्र अठारह से बीस, पीजी के फर्स्ट सेमेस्टर सत्र बीस से बाईस और बीएड फर्स्ट सेमेस्टर सत्र बीस से बाईस और विभिन्न वोकेशनल कोर्सेज के भी दोस्तों सत्र यहाँ पर विलंब है। तो ये सभी सत्र दोस्तों विलंब चल रही है, अगर इसे वक्त पे टाइम कर लिया गया तब दोस्तों ये भी यूनिवर्सिटी की थोड़ी यहाँ पर ये समस्या ठीक हो सकती है, सेशन थोड़ा अच्छे से टाइम पर हो सकता है। वही पर पर दोस्तों और अपडेट यहाँ पर पर परिणाम प्रकाशित होने के बाद दूर होगी दिक्कत। पर पर इस पर यहाँ पे क्या जवाब आया magadh university के दोस्तों यहाँ पे डीएसडब्ल्यू प्रोफेसर जो ब्रजेश राय हैं उनका कहना है कि दो सत्रों के यानी पार्ट वन और पार्ट टू के परीक्षा परिणाम लंबित रहने के कारण स्थिति गड़बड़ा गई है। परीक्षा परिणाम प्रकाशित होने के बाद नामांकन और परीक्षा का आयोजन किया जाएगा और सत्र विलंब की दिक्कतें भी दूर हो जाएगी। देख पर सभी विलंब सत्र को दोबारा वक्त पर किया जाएगा। आखिर बात करें दोस्तों सत्र में देरी के लिए जिम्मेदार कौन है, क्या खास कारण है वो समझो। बात करें यहाँ पे magadh university के साथ साथ दोस्तों यहाँ पर एमएमएचपी यूनिवर्सिटी में भी दोस्तों परीक्षा व रिजल्ट बनाने वाली एजेंसी ही भाग गई, उसने वीवी को डेटा नहीं दिया, लिहाजा परीक्षा और रिजल्ट फंस गया है। दूसरा देखो कारण क्या है, अपवाद स्वरूप एक या दो वीवी को छोड़ दे तो कोरोना और उससे पहले अकादमिक और परीक्षा कैलेंडर समय पर जारी नहीं किए गए, कैलेंडर का पालन न हो पाने की वजह से भी देरी हुई। वही अगला कारण देख लो, तीसरा कारण है कई विश्वविद्यालयों में जिम्मेदार देख पर अफसरों मसलन परीक्षा नियंत्रक और रजिस्ट्रारों यहाँ तक कि कुलपतियों की नियुक्ति में विलंब हुआ। देख पर जैसे कि magadh university में दोस्तों कुलपति नियुक्ति में अब भी असमंजस की स्थिति बनी हुई है, इसीलिए आप सभी का सत्र यहाँ पे बहुत विलंब चल रहा है। वही बात को देख पा रहे यहाँ पर सुधार की ओर पहल करते हुए शिक्षा मंत्री ने निर्देश पर देख पा रहे बनी कमेटी दस दिनों में देगी रिपोर्ट, विश्वविद्यालयों की पढ़ाई व परीक्षा सत्र नियमित कराने को बनेगी। नौ सदस्य दोस्तों यहाँ पे कमेटी बनने वाली है। और वही देख पा रहे दोस्तों यहाँ पर क्या आगे अपडेट आ रही है कि दिसंबर तक दोस्तों magadh university में बात करें स्थायी वीसी और रजिस्ट्रार की नियुक्ति दोस्तों यहाँ पर बहुत ही होने वाली है। देख पा रहे यहाँ पर दोस्तों जिस दयनीय शैक्षणिक अवस्था को लेकर के देख पा रहे दोस्तों सभी छात्र यहाँ पर देख पा रहे हो पहुंचे दोस्तों magadh university डायरेक्ट ऑफिस। और देख पा रहे दोस्तों यहाँ पे प्रदेश अध्यक्ष देख पा रहे नीतीश पटेल यहाँ पे देख पा जो भी अतिथि कार्यक्रम में शामिल हुए। तो देख पा रहे यहाँ पे श्री पटेल ने कहा कि वर्तमान में बिहार के अन्य विश्वविद्यालयों से अधिक दयनीय स्थिति दोस्तों magadh university का हो गया है। यहाँ लाखों छात्रों का भविष्य अंधकार में है, इसके लिए बिहार के राज्यपाल जिम्मेवार हैं। देख पर कहा कि यहाँ सुचारू रूप से शैक्षणिक व्यवस्था बहाल करने के लिए लगातार छात्र जदयू द्वारा संघर्ष किया जा रहा है। ये भी कहा गया कि अगर जल्द ही इस पर उचित कार्रवाई नहीं की जाएगी तो जल्द ही दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे हो छात्र यहाँ पर दोस्तों सबको समर्थन किया जाएगा। वहीं magadh university देख पर अध्यक्ष यहाँ पर आ, उत्तम देख पर अध्यक्ष कुशवाहा ने कहा कि आज छात्र जदयू के प्रदेश अध्यक्ष के देख पर गया आगमन पर सारे कॉलेज अध्यक्ष और विश्वविद्यालय के पदाधिकारियों के साथ बैठक की गई।
जिसमें दोस्तों बात करें सभी की समस्याओं को सुना गया। कहा कि जल्द से जल्द उच्च पदाधिकारियों से बात करते हुए इसका हल निकालने का पूरा प्रयास किया जाएगा। वही देख पा दोस्तों पढ़ पा रहे हो, श्री कुशवाहा ने यह भी कहा कि जिस तरह से न्यायालय के निर्देश अनुसार एलएलबी का रिजल्ट घोषित किया, देख पा रहे हो गया, बीए पार्ट वन, पार्ट टू और पीजी का रिजल्ट अविलंब जारी किया जाए। कहा कि अगर दिसंबर तक अस्थायी कुलपति और दोस्तों देख पा रहे हो रजिस्ट्रार की नियुक्ति नहीं की गई तो जनवरी में दोस्तों देख पा रहे हो छात्र जदयू यहाँ पर सभी के साथ देख पा रहे हो मिलकर के यहाँ पर आके कुछ करेंगे। वही देखो और मौके पर ये सभी लोग भी यहाँ पे उपस्थित रहे। तो दोस्तों आपको ये पढ़ने को मिला आज के अपडेट यहाँ पे दोस्तों magadh university बोध की तरफ से आपके अपने पेंडिंग एग्जाम्स को लेकर के। दोस्तों आगे भी जैसे कि अपडेट इसके जाएंगे सबसे पहले आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलेगी। तो फिलहाल दोस्तों ये थी अपडेट magadh university की तरफ से। किन्हीं को डाउट हो तो कमेंट करना भूलिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, चाहे चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।